इस कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि आज से हजारों सालों पहले जब सभी लोग खुशी से रह रहे थे तब फोक्स कभीले की रानी नाइन टेल ने अपने राजा को दोखा देकर पूरी सल्तनत पर कबजा कर लिया। खास तरेगा कोच लगाकर उसे पकड़ लिया। इससे खुश होकर माश्टर ने उसे स्वरग आने का मौका दिया ताकि उसे सभी गोड्स का लीडर बनाया जा सके। जियांग जब स्वरग में पहुंसता है तो गोड्स ने उसे बताया कि फोक्स डेविल नाइन टेल की सजा क को माफ नहीं किया जा सकता इसलिए तुम्हें अपनी तलवार की मदद से उसे खत्म करना होगा जिसके बाद ही तुम देवताओं के लीडर बन पाओगे और जिंग्शु होल के सभी शिश्य तुम्हारी बात मानेंगे जियांग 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 फोक्स डेविल नाइन के लिए त्यार हो गए जैसे ही नाइन टेल को जियांग के सामने लाया गया तो नाइन टेल ने अपने ब्रहम से सभी शिश्यों पर हमला कर दिया लेकिन जियांग ने उसे काबू कर लिया और वो जैसे ही नाइन टेल को मारने लगे तो नाइन टेल ने जियांग को एक लेकिन जियांग को विश्वाश था कि वो मासुम लड़की सच में नाइन टेल के अंदर फसी हुई है इसलिए जब नाइन टेल पर पवित रस्त से वार हुआ तो जियांग ने उस लड़की को बचाने के लिए नाइन टेल के आत्मा को आजाद कर दिया इससे गुरुजी उस से काफी नाराज हो जाते हैं और उसकी सारी शक्तियां चील लेते हैं वह से कहते हैं कि जब तक तुम राक्षासों के ब्रहम से आजाद नहीं होगे तब तक तुम्हारा ब्रहम दूरों जाएगा तो तुम वापस जिंग्शु होल में आ सकते हो फिरं में 10 साल बात का सीन द प्तिरी सागर में जियांग को दिखाया जाता है जिसे आप भी वही वीजन साते कि उसने नाइन टेल के अंदर जिस लड़की को देखा था वो कोई भ्रहम नहीं था तभी वहाँ जियांग का साती शिष लियो भी आ जाता है जैसे गुरुजी ने उसे जियांग पर नजर एक भी आ जाता है जो एक बहुत ही बड़ा जादूई क्रियेचर है लेकिनों जियांग के साथ आने की वज़े से वो अपने नॉर्मल रूप में आ गया था जियांग खाना खाने के लिए एक बार की तरफ जाते हैं जहां पहले से बहुत से राक्षस मोजूद थे तबी व लेकिन छला की से वह नकशा लेकर वाहां से बागने लगती है और इस बार की बहुत सी कीमती चीजें नीचे गिरा देती है जिससे वहाँ हर तरफ क्योसमा जाता है, जोई उस नक्षे को लेकर भागने लगती है, मगर तभी उस मेप नीचे गिर जाता है, जोई उस मेप को लेने की कोशिश करती है, लेकिन तभी फोल लेक उस मेप को निगल जाता है, तभी बार का उनर जोई पर अटेकर देता है, ज लेकिन तभी जिया उत्री सिमा के बाहर चली जाती है और जियांग उसे पकड़ नहीं पाते क्योंकि उत्री सिमा के दूसी तरब नहीं जा सकते थे क्योंकि देवताओं ने उन्हें उत्री सिमा में रहने की सजा दी थी तभी लियो भी वहाँ पहुँझ आता है और जियांग को बहुत गुसा आता है और उसे रोकने के लिए जाने लगता है लेकिन तभी दूसरे राक्षस उसे गलती से बेऊश कर देते हैं वहीं जियांग एक जंगल में पहुंचते हैं जहां उन्हें जोई नजरा जाती है और उस पर हमला करके उसे पकड़ लेते हैं वो उससे पू कोशिश करते हैं और वो आंग की मदद से उन फोक्स डेमन को भगा देते हैं वो जो इसे पूसते हैं कि वो राक्षस तुमारे पीछे क्यों थे तो जोई उन्हें कहती है कि जब से मेरी आँख खुली है तब से वो राक्षस मेरे पीछे हैं और मुझे मेरे अतीत के बारे म को मेप देता है जिसना वो भी माउंट योडू पहाड़ पर जाने का डिसाइड करते हैं ताकि वो सचाएगा पता लगा सके कि असल में जोई कौन है अगले दिनों सफर पर निकल जाते हैं जोई जियांग से पूरे रास्ते मेप लेने कोशिश करती है लेकिन हर बार फोल ले जियांग जोई को बताते हैं कि ये मरे हुए में लोह की आत्माओं को शान्ती देते हं और उन लोह को दिलासा देते हैं जिन्दा है फिरो दोनों आगे बढ़ जाते हैं वो एक जगे पर पहुंसते हैं जिसका नाप फील ओफ थे अंडर रिंग होता है जहां जियांग देखते हैं कि वहाँ एक आदमी जिन्दा होता है जो बहुत ही प्यासा था वो मदद के लिए चिला रहा था जियांग उसके लेते हैं तो जोई मेप लेकर वहाँ से भाग जाती है वो आदमी प्यास की वज़े से मरने लगता है और वो मरते मरते जियांग को कहता है कि माउंट योटू पहाड़ पर फोक्स डेमन है वहाई जोई एक इसी जगह पर पहुंसती है जहां बहुत सारे क्रो होते हैं जो ज हमला कर देते हैं जिससे जोई के हाँ से खुन निकलने लगता है खुन की भून जैसे ही जमिन पर गिरती है तो आद दबी हुई सारी आत्माई जाकरत हो जाती है और वो एक बड़े से राक्षस का रूप ले लेती है वो राक्षस जोई पर हमला करने लगता है लेकिन तब करने के लिए जाता है वहीं वो राक्षस जियांग पर भारी पढ़ रहा होता है क्योंकि जियांग के पास अब अपनी शक्तियां नहीं थी जोई भी वहां पहुचकर राक्षस पर हमला करने लगती है तब उसका बेक नीचे गिर जाता है जिससे आत्माई की विंड चेन व पारे गए और उनके आत्माओं को सही से दफन नहीं किया गया अब फोड लेगो जोई भी दोस्त बन जाते हैं क्योंकि जोई ने जियांग की मदद की थी फिरो दोनों आगे बढ़ जाते हैं जाओं माउंटेन योडू के प्रोईश द्वार पर पहुंसते हैं जोई को काल पहुंसे पागल आदमी जोई को बंदी बना रखा था तबी वो आदमी जोई के पेर में वो ब्रेसलेट देखता है और जोई को कहता है कि एक नियती का ताला है जो दो आत्माओं को एक साथ जंजीर में बानता है और इस जंजीर में बंदे हुए लोगों में से कोई एक अगर मर जाता है तो दूसरा भी मर जाता है फिरो उस जंजीर को एक्ट्वेट करने लगता है क्योंकि वो फोक्स डेमन को खत्म करना चाहता था क्योंकि उसकी वाइ चिरांग उसे वहां देखकर हैरान नाहीं तेल जाती है, और उट जोई को लेकर भागने लगती है। लेकिन जियांग जिया के पास अब उनकी शक्तिया नहीं थी, इसलिए वो उसके सामने कमजोर पढ़ने लगते हैं, लियो भी नाइन टेल पर हमला करता है, लेकिन वो भी उसका सामना नहीं कर पाता, तब ही नाइन टेल उने बताती है कि जोई एक आम लड़की थी, लेकिन मैंने इसके शादी वाले दिन इसके शरीट पर कबजा कर लिया, मगर इस ब्रेसलेट की वज़े से मेरी बहुत सी पावर इसके अंदर है, इसलिए वो उसे अपने अंदर समाने लगती है, तो जियांग और लियो दोनों मिलकर उस पर हमला करने लगते हैं, वो उस चेन को तोड़ने ही काफी कोशिश करते हैं, ताकि वो जोई को बचा सके, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाते हैं, और नाइन टेल उने पकड़ लेती है, तब ही वहाँ फोल लेग अपनी पूरी पावर से नाइन टेल पर अटेकर देता है, और उसे दूर फिक देता है, वहाँ वो पागल आदमी भी मुझूद होता है, और वो नहीं चाहता था कि नाइन टेल की पूरी शक्तियां उसके पास आ जाएं, इसलिए उस जंजीर को मंतर की मदद से फिसे डियक्ट्वेट कर देता है, जिससे फोल लेग जियांग जोई और लियो को लेकर महाँ से निकल जाता है, जोई जियांग को कहती है कि तुम सही थे, कि माउंट योडू में कोई मेरा इंतिजार नहीं कर रहा है, तब ही कुस दूर तक जाने पर फोल लेग कमजोर होकर गिर जाता है, क्योंकि नाइन टेल ने उससे इंजट कर दिया था, जियांग उसे बचाने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन उसे नहीं बचा पाते हैं, और फोल लेग अपना दम तोड़ देता है, यह देखरो सभी बहुत दुखी हो जाते हैं, तब ही फोल लेग की आदमा उन सभी के पास आती है, और उन सभी से मिलकर चली जाती है, वहीं हमें दिखाया जाता है, कि नाइन टेल उस पागल आदमी को भी मार दीती है, क्योंकि उसकी वज़े से जोई और बाकी सब उसके आद से निकल गए थे, वहीं अब लियो को भी एसास हो जाता है, कि जियांग ने नाइन टेल में जोई को देखा था, वो कोई ब्रहम नहीं था, फिर उसे यह भी कहता है, कि अगर गोड नहीं नाइन टेल को जोई से अटेज किया था, तो तुम जब नाइन टेल फोक्स को मारने वाले थे, तब माश्टर ने इसा क्यों कहा, कि नाइन टेल फोक्स के अंदर कोई लड़की नहीं है, और बस वो एक ब्रहम है, तो जियांग उसे कहता है, कि इसका जॉब तो माश्टर ही देंगे, इसके बाद जियांग हेवन में जाने के लिए एक मंतर बोलता है, लेकिन उस मंतर का कोई असर नहीं होता, क्योंकि माश्टर उसे वहाँ नहीं आने देना चाहते थे, तो अब लियो जियांग के लिए एक मंतर बोलता है, और उसे माश्टर से कनेट कर देता है, जियांग माश्टर और गोड से कहता है, क्या आपने क्यों जोई को नाइन टेल से कनेट किया, और जब मैंने आपको कहा था, कि Nine Tail के अंदर एक मासुम लड़की है तो आपने इसा क्यों कहा क्यों मेरा ब्रह्म था तो मास्टरों से बताते हैं कि Nine Tail को रोपने के लिए उसकी पावर को किसी बोड़ी में केट करना जोरी था इसलिए मैंने जोई को Nine Tail फोक्स के साथ जोर दिया था साथ ही मैंने तुम्हें वेसा इसलिए कहा था क्योंकि तुम्हारा दिल बहुत साफ है और तुम सभी प्राणियों के बारे में सोचते हो पर तुम संसार के भले के बारे में नीने नहीं लेते क्योंकि अगर तुम उसे मार देते तो उसे लाखों जाने बज जाती और यही हम देवताओं का नियम है तो जियांग उन्हें कहता है कि मुझे देवता नहीं बनना बस मैं हर किसी को बचाना चाहता हूँ इसलिए मेरे लिए एक जान उतनी कीमती है जितनी की हजारों जाने तो मास्टर उसे कहते हैं कि उस ब्रेजलेट को अब नहीं तोड़ा जा सकता इसलिए अब जोई को बचाने का सिवेगी तरीका है और वो है पुनरज़नम इसलिए अगर तुमें जोई को बचाना है तो तुमें उसे बदलते जिवन की तरफ लेकर जाना होगा जहाँ जोई का दूसा जनम होगा तो जियांग गुरुजी को शुक्रिया कहे कर वहाँ से चला जाता है फिरा में दिखाया जाता है कि जियांग और लियो जोई को लेकर बदलते जीवन की तरफ जाते है जहाँ के दौर को जियांग अपनी चड़ी की तागतों से खोल देता है फिरो दोनों बदलते जीवन की तरफ बढ़ने लगते हैं लेकिन तब उन्हें नाइन टेल फोक्स के आने की आवास सुनाई देती है तो लियो जियांग से कहता है कि तुम जोई को लेकर आगे जाओ मैं उस राक्षस को रोग लूँगा तो जियांग जोई को लेकर आगे बढ़ जाता है जहाँ रास्ते में जियांग जोई से कहते हैं कि अब तुमारा पुनर जनम होगा और अगले जनम में तुम्हारा एक परिवार होगा तुम एक साधरन इंसान होगी वहीं दूसी तरफ लियो नाइन टेल फोक्स से लड़ने लगता है लेकिन नाइन टेल बहुत ताकतर होती है इसलिए उसे रोक नहीं पाता और नाइन टेल उसे जान से मार देती है वहीं दूसी तरफ जियांग जोई को लेकर बदलते जीवन के चेमबर तक पहुंचते है और ओ जोई के पुनर जनम की प्रोसेस स्टार्ट कर देता है लेकिन तब ही वहाँ नाइन टेल फोक्स पहुंच आती है जियांग उसे रोकने कोशिश करते है लेकिन उस चेमबर तोड़ देती है जिससे उसमें के फोक्स कबिले की सारी आत्माएं आजाद हो जाती है तो जियांग नाइन टेल से कहते है कि इस चेमबर में होने के बाद भी इन आत्माओं का पुनरजनम क्यों नहीं हुआ तो नाइन टेल फोक्स उसे बताती है कि कहीं सालों पेले गोड ने मुझे पूरे फोक्स कबिले को मारने को कहा था जिसके बदले उन्होंने मुझे अगला गोड बनाने का वादा किया था और लालच में मैंने ये शर्त कबूल कर ली और मैंने फोक्स कबिले के सारी इंसानों को मार डाला लेकिन उन्होंने मुझे दोखा दिया और मुझे ना तो गोड बनाया और नहीं उन्होंने मेरे फोक्स कबिले के सभी साथियों का पुनरजनम किया ये सुनकर जियांग हिरान हो जाते हैं इसके बाद नाइन टेल फोक्स अपने सभी साथियों की आत्माओं के साथ हेवन पर अटेक करने के लिए निकल जाती है ये देखर गोड नाइन टेल फोक्स को मारने के लिए उस पर अपना दीवे अस्तर छोड़ते हैं जियांग जोई को बचानी कोशिश करते हैं लेकिन वो उस ब्रेसलेट की चेन को नहीं तोड़ पाते और वो आत्माएं उनके मार्ग में बादा बनती है जिससें वो जोई को नहीं बचा पाते और दिविय अस्तर की वार की वज़े से सबी आत्माओं के साथ साथ जोई भी खत्म हो जाती है अब नाइन टेल फोक्स के खत्म होते ही माश्टर अपने वादे के अनुसार जियांग को नया गोड बना देते हैं लेकिन जियांग को ये सब अच्छा नहीं लगता कि एक एसा न्याई है जहां किसी मासुम की जान ले ली जाती है और किसी को सुदरने के लिए दूसा मोका भी नहीं दिया जाता फिर जियांग जब अपनी पोजिशन समालने के लिए जिंग्शु होल की तरफ जाते है जहां पिछले गोड के अधिकारी जियांग को हेवन में आने से पेले उसे सर जुकाने हो कहते है लेकिन जियांग एसा नहीं करते क्योंकि ओएसे गोड के आगे सर नहीं जुका सकते थे जिनोंने अन्याई किया हो फिर जियांग सभी आत्माओं को न्याई दिलाने के लिए अपनी गोट की पावर से जिंग शू होल को ही तबा कर देते हैं जिससे पिछले गोट माश्टर के साथ साथ उनके अधिकारी भी हेवन प्रीजन में केड हो जाते हैं फिर वहाँ केड सारी आत्माएं आजा दो जाती है और उफीर से पुनरजनम ले लेती है फिरा में दिखाया जाता है कि अब दर्ती पर सभी आत्माओं ने पुनरजनम ले लिया था जिससे दर्ती वापस हरी बरी और खुशाल हो गई थी और साथ ही हम जोई, फोलेक और लियो को भी देख पाते हैं जिनका पुनरजनम हो गया था और अब लियो जो एक अपनी बेटी की तरह खयाल रखने लगता है और ये मुवी यहीं पर एंड हो जाती है और गाईस अगर आब इसकी और वीडियोज देखना चाहते हैं तो डिस्किप्शन में दीगई लिंक्स पर किलिक करके वोच कर सकते हैं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तेहे दिल से शुकरिया थेंक्स पर ओचिंग